नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। बीते दिनों bihar में कैबिनेट की बैठक होती है, नीतीश सरकार की कैबिनेट की बैठक होती है। इसमें कई तमाम अहम फैसले लिए जाते हैं। करीब 14 एजेंडों पर बीते दिनों cabinet meeting में मुहर लगाई गई। बता दें कि अब नीतीश सरकार में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव कर्मियों के लिए bihar सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। नीतीश कुमार ने बड़ा फैसला लिया, यानी राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव के कर्मियों को अब आवेदन भी दिया जाएगा। अगर मृत हो जाते हैं तो उन्हें 30 Lakh रुपए अनुदान राशि दी जाएगी, या अगर अपंग हो जाते हैं तो 15 Lakh रुपए जो है वो आपको अनुदान राशि के तहत दी जाएगी। यानी इससे पहले राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव के कर्मियों को कोई आवेदन राशि नहीं मिलती थी और अब जो है इलेक्शन कमीशन के नए निर्देश के अनुसार अब इन्हें भी यानी चुनाव कर्मियों को भी, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव कर्मियों को भी अगर वो अपंग हो जाते हैं या उनकी किसी भी तरह से मृत्यु हो जाती है तो उन्हें bihar सरकार द्वारा आवेदन जो राशि है वो दी जाएगी। यानी अगर आप अपंग हो जाते हैं तो आपको 15 Lakh रुपए आवेदन राशि के हिसाब से मिलेगा और अगर मृत्यु हो जाती है तो 30 Lakh रुपए। सभा और लोकसभा चुनाव की भांति अब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव के दौरान मृत या अपंग चुनाव कर्मी और सुरक्षा कर्मी को अनुदान मिलेगा। मृत पर 30 Lakh का और अपंगता पर 15 Lakh का अनुदान मिलेगा। पूर्व में इन दोनों चुनाव में मृत या अपंग चुनाव कर्मी और सुरक्षा कर्मी को अनुदान नहीं मिलता था। भारत निर्वाचन आयोग के नए दिशा निर्देश को राज्य सरकार ने भी अंगीकार करने का निर्णय लिया है। दरअसल बीते दिनों यानी मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में इस प्रस्ताव को स्वीकृति दी गई। बैठक के बाद मंत्रिमंडल के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने बताया कि अब तक लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा और विधान परिषद चुनाव में मृत या अपंग सुरक्षा और चुनाव कर्मी को अनुदान मिलता था। कैबिनेट की बैठक में लिए गए फैसले के अनुसार अब दो अन्य चुनाव में भी इस व्यवस्था में शामिल किए जाएंगे। इन चुनाव में लगे कर्मी और सुरक्षा बलों के इसका को इसका लाभ मिलेगा। राज्य के राजस्व कर्मचारियों के परिजन अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति के पात्र होंगे। कैबिनेट ने इस पर भी जो है मंजूरी दे दी है। कैबिनेट की बैठक में नीतीश सरकार ने राज्य के सभी पैक्सों के प्रोत्साहन राशि में बढ़ोतरी करने का निर्णय लिया है। अब यदि पैक्स या व्यापार मंडल समय शत प्रतिशत सीएमआर की आपूर्ति करते हैं तो प्रोत्साहन राशि तीन गुना अधिक मिलेगा। इस एजेंडे पर कैबिनेट ने मुहर लगा दी है। जेलों में बंद कैदियों के कल्याण के लिए कैबिनेट में महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं। बता दें कि bihar में के सभी सेंट्रल जेलों में एक साइकोलॉजिस्ट की भी बहाली की जाएगी। यानी bihar के तमाम जेलों में जो कैदी बंद है उनकी मानसिक स्थिति ठीक रखने के लिए एक एक साइकोलॉजिस्ट हर एक सेंट्रल जेलों में बहाल किए जाएंगे। और बड़ी खबर जो कि आपको बता दें कि बीते दिनों bihar sarkar ने, नीतीश सरकार ने जो ली है वो ये है कि अब तक विधानसभा चुनाव या कह ले लोकसभा चुनाव, विधान परिषद चुनाव, इन सारे चुनाव में जो सुरक्षा कर्मी या चुनाव कर्मी जो रहते थे उन्हें अब तक अपंगता के लिए और उनकी मृत्यु के लिए राशि जो है अनुदान राशि मिलती थी। और इसी में अब राष्ट्रपति चुनाव और उपराष्ट्रपति चुनाव में भी लगाए गए सुरक्षा कर्मी और जो है चुनाव कर्मियों को इसका जो है लाभ मिलेगा। अपंगता पे पंद्रह Lakh रुपए और मृत्यु पे तीस Lakh रुपए की अनुदान राशि bihar sarkar द्वारा दी जाएगी। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। अब वीडियोस अपडेट्स के लिए आप देखते रहे News4Nation.